नमस्कार, आप देख रहे हैं Realty Media, आपके साथ मैं हूं उत्कर्ष अवस्थी। जेपी क्रिसेंट होम की समस्याएं दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं और आज जेपी क्रिसेंट होम की समस्याएं जानने का जिम्मा उठाया Realty Media ने। हमारे साथ जेपी क्रिसेंट होम के प्रेसिडेंट तेजिंदर जी हैं, हम उनसे जानेंगे कि क्या समस्या है।
सर, ये हमारा क्रेसेंट होम जेपी विश टाउन का प्रोजेक्ट है। जेपी ग्रुप ने इसको 2011 में लॉन्च किया था और इसकी डिलीवरी हमारे को देनी थी 2014 में। 2017 ऑलरेडी ओवर हो चुका है। एक भी फ्लैट की आज तक डिलीवरी नहीं मिली। हम लोगों ने 50 से लेके 95 परसेंट की ऑलरेडी पेमेंट कर दी है, बट हमें कोई होप सामने दिखाई नहीं दे रहा कि कब और कैसे हमारे को और डिलीवरी मिलेगी।
सर, आपकी तरफ से अब तक क्या एफर्ट किया गया इसके लिए?
हमने बार बार मैनेजमेंट को अप्रोच किया, फॉलो अप किया, मीटिंग्स की, योगी जी ने भी के इंस्टेंस पे मीटिंग हुई, नोएडा अथॉरिटी में गए, जमुना एक्सप्रेस वे पे गए, सब जगह गए, मगर कुछ हुआ नहीं। अभी भी वहीं है और वहीं खड़े हुए हैं। अब इसके साथ में एक और बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो गई। RBI ने 12 अकाउंट्स बोले हैं, जिसमें Bhushan steel, Bhushan power, Lanco, Videocon, JP group की JayPee Infra, इन सबको स्ट्रेस एसेट्स को उन्होंने बोला है कि इनको लिक्विडेशन प्रोसेस स्टार्ट करना चाहिए और इनके एसेट्स को लिक्विडेट करना चाहिए, क्योंकि पब्लिक फंड्स बैंक्स का काफ़ी लगा हुआ है इनके अंदर और ये ऑलरेडी एनपीए अकाउंट्स हो चुके हैं। हमें समझ नहीं आ रहा कि एक साइड तो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब बैंकों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पे फंड्स हैं, पब्लिक फंड्स हैं, but the company like JP group जो विश टाउन बना रही है, जिसमें पैंतीस हज़ार फ्लैट्स उन्होंने डिलीवर करने हैं और पैंतीस हज़ार फैमिलीज़ की इन्वेस्टमेंट्स वहाँ लगी हुई है, वो रेंट भी दे रहे हैं, ईएमआई भी दे रहे हैं, एंड उसके बाद उनको जब ये सुनने को मिलता है कि company is going into the liquidation, तो हम लोग तो बड़े घबरा गए हैं, डर गए हैं, समझ नहीं आ रहा क्या करें।
कोई मदद का जरिया आपको अब तक दिखा हो, कहीं आप गए हो, किसी ने आपको कोई आसरा दिया हो?
ये नई चीज़ आई है, हमें भी नहीं पता, क्योंकि बाकी जगह पे मैन्युफैक्चरर्स हैं। ये एक रियल इस्टेट की इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है जो रियल इस्टेट में है, जहाँ पे लोगों ने ऑलरेडी पैसे दे दे रखे हैं। और हम इनकी बैलेंस शीट को एनालाइज करें तो इनके लोन ज़्यादा है और नेटवर्थ कम है। तो उस केस में क्या हम लोग जो होम ओनर्स हैं जिन्होंने बैंकों से लोन ले रखे हैं और लोन लेके ईएमआई दे रहे हैं और पैसा हमने जेपी को दिया हुआ है 50 टू 95 परसेंट। हम लोगों का होगा क्या, हमें समझ नहीं आ रहा। अगर कंपनी लिक्विडेट हो गई तो फिर हम लोग क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे, हमारा पैसे कैसे, हम पब्लिक नहीं है क्या? केवल बैंकों में डिपॉजिट कराने वाले लोग ही पब्लिक है? हमने भी तो जेपी को पैसे दिए थे बनाने के लिए, मगर उसमें बनाया नहीं, तो इसमें हमारा क्या कसूर है? कल को ये कंपनी लिक्विडेट हो गई तो हम लोगों का क्या होगा? जो होम ओनर्स हैं उनका, उनके बच्चों का क्या होगा? सारी सारी लाइफ की सेविंग्स लगा रखी है। As a president I know लोग 80 साल के हो गए, 82 साल के हो गए, वो आके पूछते हैं हमें हमारा फ्लैट मिलेगा नहीं मिलेगा, क्या जवाब दें उनको कि उनको फ्लैट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। और उसके बाद ये अब बेसिकली RBI ने ये कर दिया JayPee Infra को, वो कह रहे हैं ये स्ट्रेस एसेट्स है, इसको लिक्विडेट कर दे, इसको लिक्विडेट कर देंगे तो हम लोग कहाँ जाएंगे जिन लोगों ने अपना पैसा लगा रखा है, अपने पैसे, अपनी हार्ड अर्न मनी दे रखी है इनको हमारे अब फ्लैट्स बनाने के लिए।
सर एक चीज़ मैं जानना चाहूँगा, रियल एस्टेट एक इतना बड़ा सेक्टर है जिसका कि बहुत बड़ा योगदान है हमारी अर्थव्यवस्था में, उसके बाद भी ये सेक्टर हमेशा विवादों में क्यों घिरा रहता है? कहाँ समस्या आती है और ये सेक्टर क्यों इससे नहीं उभर पा रहा है?
ये काफ़ी टाइम तक अनऑर्गेनाइज सेक्टर रहा है। अभी रेरा भी रिसेंटली आया है, रेरा से पहले तो बिल्कुल ही अनऑर्गेनाइज्ड है, अभी रेरा भी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। बिल्डर्स लोग अपनी मनमानी करते हैं, हम लोगों से पैसे लेते हैं फ्लैट्स के लिए, उसको लगाते हैं कहीं और इन्वेस्ट करते हैं। गवर्नमेंट तो कोई इन्वेस्टिगेशन कर नहीं रही है, पैसे कैसे गए कहाँ गए। जब हम लोगों ने इनको छब्बीस हज़ार करोड़ रुपया दिया विश टाउन के लिए, इन्होंने केवल सोलह हज़ार करोड़ रुपया लगाया विश टाउन पे। गवर्नमेंट इंक्वायर करे ये दस हज़ार करोड़ कहाँ गया, किधर गया? बैंकों से भी दस हज़ार करोड़ ले रखा है, आठ नौ हज़ार करोड़ की JayPee Infra की आज भी लाइबिलिटी है। अब ये कह रहे हैं बैंक करप्ट हो गए, ये बैंक करप्ट अगर हो जाएंगे तो ये बीस हज़ार करोड़ कहाँ गया, इसका भी तो इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। ये पब्लिक का पैसा है, ये भी अगर बैंकों का पैसा एनपीए और बैंक उनके एसेट्स बेच के अपना पैसा कलेक्ट कर रहे हैं तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों का क्या होगा? अगर हमारे सारे फ्लैट्स ही ये बैंक ले गए तो हम लोगों ने जो पैसे दिए हैं वो कहाँ से और कैसे रिकवर होंगे?
सर अभी कुछ दिन पहले ये मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में बड़े-बड़े वादे किए गए थे कि ये डील पूरी होगी, ये पूरा होगा, लेकिन उसके बाद भी इस तरह की खबर आना कितना बड़ा अपने आप में शौक है और क्या हुआ था मीटिंग में?
मीटिंग के अंदर समीर गौर जी आए थे, पहले तो आए नहीं थे, हम लोगों ने काफ़ी इंसिस्ट किया तो मीटिंग में समीर गौर आए और मीटिंग में उन्होंने बोला कि हमारे पास कुछ पैसा आ रहा है बैंक से एज ए वर्किंग कैपिटल, कुछ पैसा हम अपनी यमुना एक्सप्रेसवे की मोनेटाइजेशन करा रहे हैं, वहाँ से पैसा आएगा, वो हम विश टाउन में लगाएंगे। मोटे-मोटे हिसाब से बता रहे थे हमारे पास अट्ठारह सौ करोड़ रुपया आएगा जो हम विश टाउन में लगाएंगे। उन्होंने काम स्टार्ट करना था, अभी कोई हमारे को वहाँ पे फिजिकली कुछ नहीं दिख रहा है, ऐसा कुछ काम होता हुआ या कुछ ऐसी कोई एक्टिविटी होती हुई, अगर वो पैसा आया तो वो कहाँ लगाया। मगर वो अट्ठारह सौ करोड़ रुपये आ भी गया तो उससे विश टाउन कंप्लीट नहीं होना, क्योंकि विश टाउन का अपना ही डेफिसिट जो लोग कहते हैं ये मोर देन दस हज़ार करोड़ है।
1800 करोड़ तो केवल 18 परसेंट दस हज़ार करोड़ का हुआ, तो कैसे कंप्लीट होगा हमें समझ नहीं आ रहा। और ये उसके बाद ये जो चीज़ हो रही है, ये तो गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, देखना चाहिए। ये पैंतीस हज़ार फैमिलीज़ का इशू है। ये पैंतीस हज़ार फैमिलीज़ ने जो जेपी को पैसा दे रखा है, अगर JayPee Infra लिक्विडेट हो गई तो उस केस के अंदर हम पैंतीस हज़ार फैमिलीज़ का क्या होगा, हमारे बच्चों का क्या होगा, उनका फ्यूचर क्या होगा।
सर, सरकार से कोई खास उम्मीद आप कर रहे हैं कि इसको लेकर सरकार कुछ करेगी?
सरकार से बिल्कुल उम्मीद है जी हमारे को, और सरकार ज़रूर कुछ करेगी। ये अकाउंट जो JayPee Infra है, ये ऐसा नहीं है जैसे भूषण स्टील हो गया या भूषण पावर हो गया या लैंको हो गया, वहाँ पर पब्लिक का केवल लिमिटेड शेयर लगा हुआ है इक्विटी के अंदर। JayPee Infra के अंदर पब्लिक ने अपने फ्लैट्स के लिए पैसा दिया हुआ है। अगर JayPee Infra लिक्विडेट हुई तो फैमिलीज यहाँ तक सुसाइड के लेवल तक आ जाएंगी। ये सरकार को समझना पड़ेगा। JayPee Infra को लिक्विडेट करने का मतलब हम लोग कहाँ जाएंगे, जिन्होंने 95% पेमेंट कर रखी है और अभी पोजीशन हाथ में नहीं है, अभी तो फ्लैट हवा के अंदर है, दिखाई भी नहीं दे रहा क्योंकि फ्लैट है ट्वेंटी फोर्थ मंजिल पे और अभी बेसिकली हम लोग बेसमेंट में हैं या ग्राउंड फ्लोर पे, तो उन लोगों का क्या होगा? वो अभी हवा में ऊपर देख के हम लोग कहते हैं हमारा फ्लैट है यहाँ पर, अब तो वो भी नहीं देख के कह सकते कि हमारा फ्लैट है क्योंकि कंपनी ही लिक्विडेट की तरफ चल पड़ी है, गवर्नमेंट ने लिक्विडेशन का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है। ये सब करने से पहले गवर्नमेंट को सोचना चाहिए था कि ये जो पब्लिक इन्वॉल्व है उनको कुछ बताना चाहिए था कि किस तरीके से हम लोग आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे।
सर, लगभग नब्बे प्रतिशत पैसा देने के बाद भी आदमी के पास कोई गारंटी नहीं होती कि उसके पास घर होगा ही, तो इसको लेकर तेजेंद्र जी आपकी नज़र में क्या समाधान है, क्या कुछ ऐसा होना चाहिए कि ये ठीक हो?
जो पैसा जिस काम के लिए उस काम के लिए यूज़ होना चाहिए, अगर उस काम के लिए यूज़ नहीं हुआ तो उस केस के अंदर उस एक क्रिमिनल ऑफेंस बन जाता है। ये अगर हम लोगों ने पैसा दिया इनको छब्बीस हजार करोड़ रुपए, ये विश टाउन के लिए यूज़ होना चाहिए था। ये सरेआम कहते हैं हमने ये पैसा यूज़ किया है जमुना एक्सप्रेस वे के लिए। जमुना एक्सप्रेस वे के अवज में इनको ज़मीन मिली थी, हमने जो पैसा दिया था फ्लैट बनाने के लिए दिया था, इन्होंने हमारा पैसा उठा के अब यमुना एक्सप्रेसवे पे डाइवर्ट कर दिया, लैंड्स खरीद ली। अब कहते हैं लैंड्स की वैल्यू कम हो गई है, हम डिस्ट्रेस सेल नहीं कर सकते। क्या ये स्पेकुलेशन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं ये? ये जेवर पे एयरपोर्ट आएगा तब देखेंगे ये कैसे होगा, जेवर पे एयरपोर्ट आएगा कि नहीं आएगा हमें तो मालूम नहीं। हम लोगों ने तो अपनी हार्ड अर्न मनी दी है, इनको मनी दी है हमने फ्लैट्स बनाने के लिए, हमने जमुना एक्सप्रेस वे बनाने के लिए मनी नहीं दी है। तो गवर्नमेंट को इंक्वायर करना चाहिए इसको लिक्विडेट करने से पहले ये पैसा कहाँ गया और किधर गया, और इसने अगर जमुना एक्सप्रेस वे पे लगाया तो क्यों लगाया जमुना एक्सप्रेस वे के ऊपर।
सर, आपने एक बात करी कि आपको बताया गया कि विस्टाउन का पैसा वहाँ लगा के कहीं और लगाया गया, किसने बताया इस बात को, आपको कैसे पता चला?
ये मीटिंग हुई थी जिसके अंदर न्यूडा अथॉरिटी के सीईओ थे, यमुना एक्सप्रेसवे के सीईओ थे और हमारी एसोसिएशंस के मेंबर्स थे, काफ़ी लोग थे, पब्लिक मीटिंग थी ये। इस मीटिंग में मिस्टर समीर गौर ने बोला कि हम लोगों ने आप लोगों का पैसा यमुना एक्सप्रेसवे पे लगा दिया, तो इस वजह से ये हमारा शॉर्टफॉल हो गया। जब हम लोगों ने बार बार बोला कि दस, हमने सुनने में आया है कि दस हज़ार करोड़ का शॉर्टफॉल है, ये दस हज़ार करोड़ कहाँ गए, आपने छब्बीस हज़ार कलेक्ट करे, केवल आपने उसके अंदर सोलह हज़ार करोड़ लगाया, ये बाकी दस हज़ार करोड़ क्या है? तो उन लोगों ने वहाँ पे रिप्लाई दी समीर गौर ने कि ये पैसा यमुना एक्सप्रेसवे पे लगा है। अब ये बात उठती है कि ये पैसा अगर यमुना एक्सप्रेसवे पे लगा है तो गवर्नमेंट इसको क्यों नहीं इंक्वायर कर रही? गवर्नमेंट हमारे पैसे दिए थे हम लोगों ने फ्लैट्स के लिए, ना कि यमुना एक्सप्रेसवे के लिए। हमारे पैसों से यमुना एक्सप्रेसवे बना दी, वहाँ पे इनकी टोल कलेक्शन कुछ है नहीं, ये इसी बेसिकली चक्रव्यूह में आ गए और मर गए पब्लिक, ना कि जेपी। जेपी का घर तो पूरा है, उसके पास तो यमुना एक्सप्रेसवे का राइट है, सब कुछ है। हम लोग कहाँ जाएं? हमारी फैमिली घर पे बैठी है, किराया देती है, हम लोग ईएमआई देते हैं, कहाँ सर्वाइव करेंगे और कैसे सर्वाइव करेंगे?
सर, इतना सब कुछ हो जाने के बाद अब आप लोग का स्टेप क्या होगा? क्या आपने कुछ सोचा है आगे लड़ाई लड़ने का?
देखिए, जो सुनने में आ रहा है, रेगुलेटर ने अब जो बारह कंपनीज बोली है उसमें JayPee Infra को भी डाला है और वो 180 दिन के अंदर लिक्विडेशन प्रोसेस कंप्लीट होगा। कंपनी को या तो अपने आप को रिस्ट्रक्चर करना है या बैंकों के लोन रीपे करना है। अगर वो JayPee Infra नहीं कर पाया तो उस केस के अंदर वो उसको लिक्विडेशन में डालेंगे। हमारे हमारे को पैसे वापस मिलेंगे नहीं मिलेंगे क्या मालूम, कितने लोग मरेंगे, सुसाइड करेंगे, भगवान जाने क्या होगा क्या नहीं होगा। यहाँ तक कि सुसाइड भी कर सकते हैं, क्योंकि लोगों ने, ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने जो रेंट भी दे रहे हैं, ईएमआई भी दे रहे हैं और किसी तरीके से गुजारा चला रहे हैं, इसी उम्मीद में आज नहीं तो कल मिल जाएगा, आज नहीं तो कल मिल जाएगा। और जब नहीं मिलेगा तो वो लोग क्या करेंगे, आप खुद समझ सकते हैं, गवर्नमेंट खुद समझ सकती है।
लोग सुसाइड कर लेंगे, लोग मर भी सकते हैं, इस तरह की बात अगर सुनने में आए तो ये सोचने लायक हो सकता है कि उस क्षेत्र की हालत कितनी ज़्यादा ख़राब है। एक ऑफिस में बैठे हुए अगर व्यक्ति इस तरह की बात करता है तो उसकी साफ हालत का पता चलता है कि आखिर वो कितनी निम्न ज़िंदगी जी रहा है। हम इनसे एक बार फिर से इनका धन्यवाद देना चाहेंगे, इन्होंने अपनी समस्या हमें बताई। हम कोशिश करेंगे Realty Media के माध्यम से कि इनकी समस्या को आगे ले जाएं और इनकी बात को पूरी लड़ाई लड़ें। Realty Media के लिए उत्कर्ष अवस्थी की रिपोर्ट।